नमस्कार बच्चों, तो आज के क्लास में हम लोग जिस महत्वपूर्ण टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं उस टॉपिक का नाम है तथ्य एवं सिद्धांत, और इंग्लिश में इसको हम बोलते हैं फैक्ट एंड थ्योरी। यानी कि आज की क्लास में आपको बताऊंगा कि तथ्य यानी कि फैक्ट क्या होता है और सिद्धांत यानी कि थ्योरी किसे कहते हैं, और शोध में और साइकोलॉजी में और विज्ञान के दृष्टिकोण में ये क्या मायने रखता है। तो चलिए क्लास को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम समझेंगे कि तथ्य क्या होते हैं, उसके बाद सिद्धांत। देखिए, शोध में तथ्य एक ऐसा अवलोकन या डेटा है। क्या है तथ्य? एक ऐसा अवलोकन यानी कि निरीक्षण या डेटा, ठीक है, यानी कि आंकड़ा है जो सत्य है और जिसे प्रमाणित किया जा सकता है। यह एक ऐसी जानकारी है जो वास्तविक और सटीक है और जिसे दोहराया जा सकता है। तथ्यों का प्रयोगों और अवलोकनों के माध्यम से प्रमाणित किया जा सकता है। देखिए, तथ्य किसे कहते हैं, तो एकदम सिंपल कहिए कि जो सत्य है और जिसे प्रमाणित किया जा सकता है वह तथ्य है, और जो सत्य नहीं है जिसे प्रमाणित नहीं किया जा सकता है वो तथ्य नहीं है। और यह एक ऐसी जानकारी है, एक ऐसा नॉलेज है जो वास्तविक यानी कि रियल और बिल्कुल सटीक है और जिसे क्या है हम बार-बार दोहरा सकते हैं। ठीक है, बार-बार हम करके उसको परिणाम वही सेम आएगा, दोहरा सकते हैं। और तथ्यों को प्रयोगों और अवलोकनों के माध्यम से प्रमाणित किया किया जाए। जो तथ्य होते हैं उनको एक्सपेरिमेंट के माध्यम से या तो निरीक्षण के माध्यम से उसे हम प्रमाणित कर सकते हैं, तो इसे हम तथ्य कहते हैं। इसके मुख्य लक्षण कुछ है, इसको देखते हैं। देखिए, सबसे पहले तथ्य का पहला लक्षण सत्यता। तथ्य क्या है, हमेशा सत्य होना चाहिए। ठीक है, जो सत्य होता है वही तथ्य होता है। जैसे हम कहेंगे सूर्य पूरब से निकलता है तो यह एक तथ्य है और यह सत्य बात है। ठीक है, सटीकता यानी कि तथ्य में सटीकता का भी गुण पाया जाता है। तथ्य से जो भी परिणाम प्राप्त होते हैं वो, और तथ्य में, तथ्यों के अंतर्गत जो भी परिणाम होते हैं वो बिल्कुल सटीक होते हैं, मतलब उसमें कुछ गुंजाइश करने की बात नहीं होती है। वास्तविकता, तथ्य जो होते हैं वास्तविक होते हैं, वास्तविक से जुड़े होते हैं और साथ ही साथ इन्हें दोहराया जा सकता है। देखिए, चौथा ये हेडिंग है दोहराव, मतलब तथ्य जो होते हैं इनको कभी भी दोहराया जा सकता है और कभी भी उन्हें इस पर प्रयोग अवलोकन के माध्यम से वही रिजल्ट लिया जा सकता है। प्रमाण और तथ्य को क्या है, प्रमाणित किया जा सकता है और प्रयोगों के माध्यम से, अवलोकनों के माध्यम से। एग्जाम्पल देखिए, जैसे विज्ञान में लिया है पानी का रासायनिक सूत्र एच टू ओ है, तो यदि पानी का रासायनिक सूत्र एच टू ओ है, यह एक तथ्य है, तो यह सत्य भी है, सटीक भी है, वास्तविक भी है और इसको हम दोहरा भी कर सकते हैं और उसे हम प्रमाणित भी कर सकते हैं। हम कहते हैं भारत की राजधानी नई दिल्ली है, तो यह एक तथ्य है, तो यह सत्य है, सटीक है, वास्तविक है, दोहरा भी सकते हैं, प्रमाणित भी कर सकते हैं। पृथ्वी सूरज की परिक्रमा करती है, तो यह भी एक सत्य है, इसे सटीक है, वास्तविक है, इसे दोहरा भी जा सकता है और ये प्रमाणित भी किया जा सकता है। दूसरा हम देखेंगे सिद्धांत क्या है, तो देखिए सिद्धांत एक व्यापक और व्यवस्थित व्याख्या है। देखिए तथ्यों के आधार पर सिद्धांतों का निर्माण होता है और सिद्धांत क्या होता है, एक व्यापक मतलब फैला हुआ और सिस्टमेटिक तरीके से किसी तथ्य के बारे में विस्तृत व्याख्या है। जैसे हम कह दिए कि पानी का रासायनिक सूत्र एच टू ओ है, ये तथ्य है, तो ये कैसे एच टू है इसके बारे में विस्तृत व्याख्या क्या है, वो सिद्धांत है। जैसे जो तथ्यों के बीच संबंधों को समझाने के लिए प्रयोग की जाती है। सिद्धांत क्या होता है, जो फैक्ट होते हैं उनके बीच संबंध क्या है उसको समझाने के लिए किया जाता है। एक ऐसा फ्रेमवर्क है, एक फ्रेमवर्क होता है सिद्धांत, theory is a framework that जो तथ्यों को समझने और उसको भविष्यवाणी करने में मदद करता है। ठीक है, सिद्धांत के माध्यम से हम क्या होते हैं, तथ्यों को समझते हैं और किसी भी संदर्भ में भविष्यवाणी भविष्यवाणी करने में योग्य हो जाते हैं। जैसे मौसम विज्ञान में देखेंगे कई तथ्य है, लेकिन सिद्धांत के माध्यम से चीज़ों को समझकर हम जो मौसम वैज्ञानिक होते हैं वो भविष्यवाणी करने के योग्य हो जाते हैं। अगर इसके कुछ मुख्य लक्षण तो सबसे पहले व्यापकता। सिद्धांत साट नहीं होता है, वो क्या होता है, वो वाइड होता है, उसका रेंज फैला होता है। ठीक है, वो तथ्यों के बीच संबंध समझने के लिए व्यवस्थित सिद्धांत का एक निश्चित क्रम होता है, व्यवस्थित क्रम होता है, उसके जरिए अध्ययन किया जाता है। स्पष्टता, सिद्धांत में सभी बातें क्लियर रूप से, स्पष्ट रूप से मेंशन होती हैं। परीक्षणीयता, और ये क्या है, सिद्धांत परीक्षण के माध्यम से ही सिद्धांत का निर्माण होता है। पहले प्रयोग परीक्षण हो जाता है तो सिद्धांत का निर्माण। और व्याख्या, सिद्धांत में एक गुण यह होता है कि इसमें व्याख्यात्मकता का गुण पाया जाता है, मतलब इसमें चीज़ों को विस्तार से बताया जाता है, ऐसा है तो क्यों है। देखिए एग्जाम्पल है, जैसे विकासवाद का जो सिद्धांत है वो क्या किया था, वो जीवों के विकास को समझाने के लिए प्रयोग किया जाता है। और आपके साइकोलॉजी में लर्निंग थियरी है, ठीक है, उसमें भी जो पावलाक का थियरी है वो अनुबंधन का क्या महत्व है, कैसे किया जाता है, इसको समझाने के लिए भी किया जाता है। और उसके बाद कोहलर का सूझ का सिद्धांत है, तो वो अंतर्दृष्टि कैसे डेवलप होती है वनमानुष में, उसका अध्ययन करने के लिए किया जाता है। तो आप समझिए तथ्य क्या होता है, तथ्य क्या है, वो होता है जो सत्य होता है, सटीक होता है, इसको प्रमाणित किया जा सकता है, जो वास्तविक होता है। ठीक है, और सिद्धांत में तथ्य निहित होते हैं, लेकिन तथ्य में सिद्धांत नहीं होते। तो आज की क्लास यहीं तक, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप सभी बच्चों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।